जय हिंद एंड हेलो गाइज, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल GyanDev Host में। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Bihar State Power Holding Company Limited यानी कि B S P H C L junior accounts clerk online form दो हज़ार चौबीस के बारे में कि कैसे आपको मेनली जूनियर अकाउंट्स क्लर्क की पोस्ट पर अप्लाई करना है। गाइज वैसे तो ऑलरेडी मैं इसके फॉर्म फिलअप की वीडियो बना चुका हूँ, सभी पोस्ट पर अप्लाई करने के प्रोसेस को लेकर के भी और जो टेक्नीशियन ग्रेड थ्री की पोस्ट है उसको लेकर के भी। पर आपके जो स्पेशल कमेंट आ रहे थे जिनमें कि ये कहा जा रहा था कि सर जूनियर अकाउंट्स क्लर्क की पोस्ट पर कैसे अप्लाई करना उसका प्रोसेस बताइए, और क्या हम मल्टीपल पोस्ट यानी कि एक से ज़्यादा पोस्ट पर अप्लाई कर सकते हैं वो भी आप बताइए। तो आप यहाँ पर एक से ज़्यादा पोस्ट पर अप्लाई कर पाएंगे, उसका प्रोसेस मैं आपको बताऊंगा और कैसे आपको अब जूनियर अकाउंट्स क्लर्क की पोस्ट पर अप्लाई करना है अगर आप एक से ज़्यादा पोस्ट पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल है, ये आपको बताया जाएगा। तो वीडियो को पूरा देखना है और अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया फटाफट से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब चलिए पॉइंट पर आते हैं। तो गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो मैंने आपको हमारी वेबसाइट का लिंक दिया है, लिंक आप ओपन करिएगा। इसको ओपन करने के बाद आपके सामने ये सब जानकारी आएगी। आप ये सभी जानकारी चेक करने के बाद में यहाँ पर इंपॉर्टेंट लिंक के सेक्शन में आइए और अप्लाई ऑनलाइन लिंक ओपन कीजिए, आपके सामने वेबसाइट आ जाएगी। अब यहाँ पर आ जाने के बाद में मैं आपको बता दूं कि अगर आप ऑलरेडी किसी एक पोस्ट पर अप्लाई कर चुके हैं तो आपको सिंपली यहाँ पर लॉगिन के ऊपर क्लिक करके जो भी आपकी लॉगिन डिटेल्स है जिसमें कि आपका एप्लीकेशन नंबर या फिर लॉगिन I D डालिए, आपका जो पासवर्ड आपको मिला था मैसेज के माध्यम से या ईमेल के माध्यम से वो डालिए और एक कैप्चा कोड डाल करके लॉगिन कर लीजिए। लॉगिन करने के बाद आपके सामने इस तरह से आपका डैशबोर्ड आएगा। आपको यहाँ पर पोस्ट सिलेक्शन के ऊपर क्लिक करना है। आप देख सकते हैं कि ऑलरेडी मैं एक पोस्ट जो कि है टेक्नीशियन ग्रेड की उस पर अप्लाई कर चुका हूं और अभी आप यहां पर देख सकते हैं click here to click here to apply for post, यानी कि अगर आपको किसी अन्य पोस्ट पर भी अप्लाई करना है तो आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। एंड जैसे कि मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ तो आपके सामने इस तरह से प्रोसेसिंग होगी। मैं इस प्रोसेसिंग को होने देता हूँ। तो चलिए ये प्रोसेसिंग होने दीजिए। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं जो आपने अप्लाई किया था उसके बारे में आपको बोला जा रहा है कि you have already submitted an application successfully, do you want to load the basic detail, यानी कि जो आपने बेसिक डिटेल आप पहले वाले फॉर्म के अंदर भरी थी क्या आप उसको लोड करना चाहते ताकि आपको सेम जानकारी दोबारा से ना भरनी पड़े, इसलिए आप यहाँ पर ओके कर दीजिए। अब ओके करने के बाद में आपकी पहले वाली इन्फॉर्मेशन फैच कर ली गई है। अभी मैं आपको आगे का प्रोसेस थोड़ा बाद में बताऊंगा, पहले उनके बारे में बात कर लेते हैं जो कि फ्रेशर है और पहली बार इस फॉर्म को भर रहे हैं, यानी कि उन्होंने अभी तक किसी भी पोस्ट पर अप्लाई नहीं किया। तो गाइज आप यहाँ पर रजिस्टर के ऊपर क्लिक करेंगे, उसके बाद में आपके सामने ये वाला इंटरफेस आएगा और इस तरह से प्रोसेसिंग होगी, तो आप इसको होने दीजिएगा और क्लोज कर दीजिएगा। फिर प्राइवेसी को भी यहाँ पर I agree कर दीजिएगा। एंड उसके बाद में आपको यहाँ पर आपका फर्स्ट नेम डालना है टेंथ के सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग, और फिर मिडिल नेम नहीं है तो खाली छोड़ दे, एंड then जो आपका लास्ट नेम है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। उसके बाद क्या आपने कभी आपका नाम बदला है दसवीं करने के बाद में, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप नो करेंगे। इसके बाद में गाइज यहाँ पर जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है वो आप कैलेंडर के ऊपर क्लिक करके सेलेक्ट कर लेंगे। इस तरह से जो भी आपका ईयर है वो, फिर आपका मंथ और उसके बाद में डे। Then आपको आपका जेंडर सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ पर आप आपका मोबाइल नंबर डालेंगे, उसको दोबारा डाल करके वेरीफाई करेंगे। आपका ईमेल आईडी डालेंगे, उसको दोबारा डाल करके वेरीफाई कर देंगे। इसके बाद फिर आप जनरेट ओ टी पी के ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके नंबर और ईमेल दोनों के ऊपर ओ टी पी जाएगा। कोई भी एक ओ टी पी आप यहाँ पर डाल करके वेरीफाई कर दीजिएगा। फिर आप I agree के ऊपर क्लिक करके कैप्चा कोड डालने के बाद जैसे री वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो जो भी आपने जानकारी भरी, जैसे कि आपका नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका जेंडर, आपका नंबर, आपकी ईमेल आईडी, वो सभी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। आपको उन सभी को चेक करने के बाद में उनके सामने टिक करना है रीवेरीफाई के लिए। रीफाई रीवेरीफाई का मतलब कि आपके अकॉर्डिंग सभी जानकारी सही है और आप इसमें कोई चेंजेस नहीं करना चाहते। जैसे आप सभी के ऊपर टिक करके सबमिट करेंगे तो आपका फॉर्म का जो रजिस्ट्रेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। और कंप्लीट हो जाने के बाद में अब आपको ये वाला प्रोसेस फॉलो करना है जो कि अभी मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूँ इस वीडियो में। तो यहाँ पर आपकी रजिस्ट्रेशन की कुछ इन्फॉर्मेशन आएगी। उसके बाद में आपको आपका मैरिटल स्टेटस बताना है कि मैरिड हो या अनमैरिड हो, फादर या फिर हस्बैंड का नेम, शादी हो चुकी है तो हस्बैंड का नेम, नहीं तो आप आपके पिता का नाम देंगे, मदर का नेम डालेंगे। फिर कौन सी पोस्ट पर आप अप्लाई कर रहे हैं, क्योंकि मैं already junior technician grade three पर अप्लाई कर चुका हूं और अभी मैं मेनली जूनियर अकाउंट्स क्लर्क की पोस्ट पर अप्लाई करके दिखा रहा हूं, तो मैं यहां पर ये सिलेक्ट कर लेता हूं। इसके बाद guys candidate domicile and category detail आपसे पूछी है। नेशनलिटी में आप इंडियन सेलेक्ट कर लेंगे। Are you domicile of Bihar, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप नो करेंगे। नो करने पर आपको यहाँ पर आप कौन सी स्टेट के निवासी है वो स्टेट सेलेक्ट करनी होगी और फिर आपको जनरल के अंदर रखा जाएगा। बट अगर आप बिहार से है तो फिर आप यहाँ पर जो भी आपकी रियल कैटेगरी है वो सेलेक्ट कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर गाइज नीचे आइडेंटिफिकेशन डिटेल में आपको बताना है आपकी बॉडी के ऊपर वो निशान जिससे आपकी बॉडी की पहचान होती है, तो आप उस निशान के बारे में यहाँ पर लिखेंगे। और फिर है कि कोई एक आईडी आपको सिलेक्ट करनी है, तो जो भी आईडी आप देना चाहते हो वो आईडी सेलेक्ट कर ले। उस आईडी के अंदर आपका क्या नाम है वो आप लिखिएगा और साथ ही साथ यहाँ पर जो उस आईडी का नंबर है वो भी आपको देना है। पहले आईडी का नंबर दीजिएगा और उसके बाद में जो नाम आपका आईडी के ऊपर है वो नाम यहाँ पर लिखिए। फिर यहाँ पर टिक कीजिए एंड सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए। अब यहाँ पर एडिशनल डिटेल में कुछ और जानकारी आपसे पूछिए, जैसे कि क्या आप विकलांग है और आपकी विकलांगता चालीस परसेंट या उससे ज़्यादा है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप नो कर देंगे। फिर क्या आप डिपेंडेंट है फ्रीडम फाइटर के, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप यहाँ पर भी नो करेंगे। क्या आप एक लैंड लूजर या फिर लैंड डिस्प्लेस्ड पर्सन है, अगर हाँ तो यस, नहीं तो आप नो करेंगे और सेव एंड नेक्स्ट कर देंगे। अब आती है एड्रेस की जानकारी, तो जो भी आपका एड्रेस है वो आप यहाँ पर भरेंगे। पहले आपका परमानेंट एड्रेस जो लाइन फर्स्ट टू के अंदर आपका एड्रेस आप डाल दीजिएगा। फिर आपकी जो डिस्ट्रिक्ट है वो सेलेक्ट कर लेनी है एंड उसके बाद में जो आपकी सिटी पिन कोड है सिटी का वो भी आपको यहाँ पर डाल देना है। एंड उसके बाद गाइज आप यहाँ पर देखेंगे कि क्या आपका परमानेंट और कॉरेस्पॉन्डेंस यानी कि प्रेजेंट एड्रेस सेम है। अगर सेम है तो यस करिए, अगर अलग है तो नो करके अलग से भर दीजिए और उसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट कर दीजिए। अब आपको यहाँ पर क्वालिफिकेशन की जानकारी भरनी है, तो सबसे पहले आप टेंथ की इन्फॉर्मेशन भरेंगे। आपको नेम ऑफ बोर्ड के अंदर बताना कि कौन से बोर्ड के द्वारा आपने आपकी दसवीं की है, कौन से इंस्टीट्यूट या स्कूल से की है, उस स्कूल का नाम आपको देना होगा।
किसके अंदर आपके नंबर थे, परसेंटेज, सी जी पी ए या फिर ग्रेड, वो आपको बताना है। अगर मेरे मेरे परसेंटेज थे तो मैंने परसेंटेज सेलेक्ट किया। फिर आपको बताना कि कितने नंबर आए थे और कितने में से आए थे, वो आप मैक्सिमम मार्क्स में लिखेंगे, परसेंटेज कैलकुलेट कर ली जाएगी। फिर आपको बताना कि किस साल के अंदर आपने पास की दसवीं, सर्टिफिकेट नंबर आपका टेंथ का क्या था वो आप डाल दीजिए, डिवीज़न आपकी क्या थी वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। जिनकी सिक्सटी प्लस परसेंटेज होती है वो फर्स्ट डिवीज़न के अंदर आते हैं, जिनकी फोर्टी फाइव से फिफ्टी नाइन में रहती है वो सेकंड डिवीज़न में आते हैं और उसके नीचे के थर्ड डिवीज़न। फिर यहाँ पर आते हैं बारहवीं का इन्फॉर्मेशन। तो अगर आपने बारहवीं की है, आप यहाँ पर सेम तरीके से बताएंगे कि कौन से बोर्ड के द्वारा की है, कौन से स्कूल कॉलेज से आपने आपकी जो बारहवीं है वो की है, उसका नाम आपको देना है। फिर किसके अंदर आपके नंबर थे वो बताना है, कितने नंबर आपको आए थे वो, और फिर कितने में से आए थे वो आप मैक्सिमम मार्क्स में लिखेंगे, किस साल के अंदर पास कर ली थी वो बताएंगे, सर्टिफिकेट नंबर बारहवीं का क्या था वो डाल देंगे, डिवीज़न अपनी सेलेक्ट कर लेंगे। फिर एसेंशियल क्वालिफिकेशन, यानी कि वो क्वालिफिकेशन जिससे आप जिस पोस्ट पर अप्लाई कर रहे हैं उस पर अप्लाई करने के लिए एलिजिबल होते हैं। तो यहाँ पर ग्रेजुएट इन कॉमर्स है, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट नेम कहाँ से आपने किया, उस यूनिवर्सिटी या फिर इंस्टीट्यूट का नाम या डिग्री कॉलेज का नाम आपको यहाँ पर लिखना है। किस महीने और किस साल के अंदर आपने क्वालिफिकेशन पास कर ली थी वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपको बताना है आपके नंबर किसके अंदर है, अगर परसेंटेज तो आपको बताना है कि कितने नंबर आपको आए थे। मैं डेमो के लिए नंबर यहाँ पर फिल कर रहा हूँ, आपको आपके रियल नंबर यहाँ पर एंटर करने होंगे। तो चलिए हम यहाँ पर इसको एंटर करते हैं। फिर मैक्सिमम मार्क्स आपके क्या थे वो आप यहाँ पर डाल देंगे और उसके बाद यहाँ पर सर्टिफिकेट नंबर देना होगा आपको, डिवीज़न अपनी सेलेक्ट कर लेनी है और फिर यहाँ से भी सेव एंड नेक्स्ट करना है। अब आती है कंपनी डिटेल, यानी कि किस कंपनी को आप कौन से नंबर पर प्रेफरेंस देना चाहते हैं वो आप यहाँ पर आपकी चॉइसेस के अकॉर्डिंग इस तरह से सिलेक्ट कर लीजिएगा, जिसको भी आप जिस नंबर पर रखना चाहते हैं। एंड then फिर आप यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अब आपको यहाँ पर फोटो एंड साइन अपलोड करना है, तो आप यहाँ पर क्लिक टू अपलोड के ऊपर क्लिक करेंगे। आप देखेंगे कि आपके फोटो का साइज दो से पाँच सौ के बी के बीच में, आपके फोटो का बैकग्राउंड व्हाइट रहना चाहिए, फॉर्मेट आपका जे पी ई जी या फिर जे पी जी का चल जाएगा। तो आप ब्राउज टू अपलोड के ऊपर क्लिक कीजिए एंड then यहाँ पर फाइल सेलेक्ट कीजिए, ओपन कीजिए, आपका फोटो इस तरह से अपलोड हो जाएगा। फिर आप यहाँ पर जैसे ही अपलोड हो जाए इसको क्लोज कर दीजिए और व्यू अपलोडेड फोटो के ऊपर क्लिक करके व्यू कर दीजिए। एंड फिर इसके बाद आपको आपका सिग्नेचर अपलोड करना है, जहां पर भी आपकी सिग्नेचर की फाइल है वो आप सेलेक्ट कीजिए। सिग्नेचर का साइज पचास से दो सौ के बी के बीच में रखा है, इसको आप क्रॉप भी कर सकते हैं अगर आप करना चाहते हैं। एंड व्यू के ऊपर क्लिक करके आपको इसको व्यू करना अनिवार्य है। फिर आप पेमेंट मोड सेलेक्ट करेंगे, फीस का अमाउंट आप यहाँ पर देखेंगे, इनके ऊपर टिक करेंगे और इनके ऊपर टिक करने के बाद प्रीव्यू के ऊपर क्लिक करके आप देख लीजिएगा कि जो जानकारी आपने भरी है वो सभी सही भी है। अगर जब आपको लगे कि यहाँ सभी जानकारी सही है तभी आप यहाँ पर सबमिट के ऊपर क्लिक कीजिए। सबमिट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप इनमें से किसी भी माध्यम का इस्तेमाल करके अपनी एप्लीकेशन फीस को जमा कर सकते हैं। जैसे ही आप फीस जमा कर दे तभी जाकर के आप अपने फॉर्म का फाइनल प्रिंट आउट ले जा ले पाएंगे और तभी आपका फॉर्म कंप्लीट माना जाएगा। तो इस तरह से गाइज आप लोग आप ये फॉर्म भरेंगे। एंड अगर आप किसी और पोस्ट पर भी अप्लाई करने के लिए एलिजिबल और आप उस पर अप्लाई करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर लॉगिन करके सेम वे में अप्लाई कर लीजिएगा, जैसे कि अभी मैंने आपको इस वीडियो में बताया है। सो thanks for watching, जय हिंद।